अपने पहले ही अंदेशा जताय था, क्या कहना चाहते हैं? हम लोग सारे कौन थे, हमारे भाई ही तो थे, उन लोगों ने उनका भी वहरणी से इंकाउंटर कर दिया, हम यहीं चाहते हैं कि सबका इंकाउंटर हो, इनसाफ मिले, इस सरकार में हम अभी तक तो सरकार के खिलाब कुछ नहीं बोल रहे थे, लिकिन वास्तों में जो हो रहा ह बहुत गलत हो रहा है, यह नहीं होना चाहिए, जाए फिर इसमें भी पच्छी पार्टी हो या फिर कोई भी हो, कोई भी नेता हो, जो करवा रहा है, बहुत गलत करवा रहा है, हम लोगों को इनसाफ मिलना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए था, जो किये हैं, बहुत गलत क भगवान तो उनको सजा देंगे ही लेकिन उनको भी सजा मिलनी चाहिए कानून के तरफ से अगर कोई गुना करता है तो उसकी सजा कोड देता है ना कि पुलिस ऐसे इंकाउंटर कर देगा आपके भाई का क्या सुभाव था किस तरह से कैसे आप लोगों के बीच में रहते थे वो सर हमारे भाई का सुभाव एकदम सरल था पढ़ने लिखने में भी एच्छ थे हम लोगों के साथ एकदम फ्रेंट के जैसे बिहेवियर उनका था और गए थे तो बात भी होती थी और हम लोगों से बहुत जादा उनको लगाव सने था जैसे कि हर एक भाई बहन में होता है और आज आज ये सुनने के बाद जैसे लग रहा है कि हम लोगों के जमीन पैरस एकदम खिसक गई हो जो कानून ने किया उनको ऐसा नहीं करना चाहिए अगर वो मिल गए थे जूटी दिखा रहा है कि फाइरिंग हुई मुठ बेड हुआ अगर कोई इच्छी परहा है डर की चाड़ दोंको उनका टिकट था वापस चले गया थे सूरत वहीं रहते थे तो क्या एक साजिस्ता था को भाई के हत्या हुई और इसमें जो बिपेंसिंग है और जो बिने सुकला है वो हमारे घर पे आये थे तीन-चार बार आये थे और हमारे भाई पढ़ाई करती थे खालच मिले जाकर उनको सूरत में ऐ his निंद्स ने फगवान को पता है वह सच था खूयूट था अब department कहीं भाई को भाई को बसम यह चाहते हैं कि जिन्हों ने एंकाउंटर किया उनके उपर के else होना चाहिए कि कि अगर कोई गुना होता है तो उसकी सजा कोर देग ना कि झाल